छोटी-छोटी, हल्की-फुल्की समाज जीवन में जो बदलाव का कारण बनती है, एक प्रकार से उसका ये सिलसिला एक नए स्पिरिट को जन्म देता हुआ और एक प्रकार से न्यू इंडिया के स्पिरिट को सामर्थ्य देता हुआ ये सिलसिला आगे बढ़े। कई सारे संदेश पिछले कुछ महीनों में आए हैं जिसमें लोगों ने कहा कि वो Mann Ki Baat को मिस कर रहे हैं। जब मैं पढ़ता हूँ, सुनता हूँ, मुझे अच्छा लगता है, मैं अपनापन महसूस करता हूँ। कभीकभी मुझे लगता है मेरी स्व से समष्टि की यात्रा है, ये मेरी अहम से वयम की यात्रा है। मेरे लिए आपके साथ मेरा ये मौन संवाद एक प्रकार से मेरी स्पिरिचुअल यात्रा की अनुभूति का भी अंश था। कई लोगों ने मुझे चुनाव की आपाधापी में मैं Kedarnath क्यों चला गया, बहुत सारे सवाल पूछे हैं। आपका हक है, आपकी जिज्ञासा भी मैं समझ सकता हूँ और मुझे भी लगता है कभी मेरे उन भावों को आप तक कभी पहुंचाऊं। लेकिन आज मुझे लगता है कि अगर मैं उस दिशा में चल पड़ूंगा तो शायद Mann Ki Baat का रूप ही बदल जाएगा। और इसलिए चुनाव की उस आपाधापी, जय पराजय के अनुमान, अभी पोलिंग भी बाकी था और मैं चल पड़ा। ज्यादातर लोगों ने उसमें से राजनीतिक अर्थ निकाले। मेरे लिए मुझसे मिलने का वो अवसर था। एक प्रकार से मैं मुझे मिलने चला गया था। मैं और बातें तो आज नहीं बताऊंगा, लेकिन इतना जरूर करूंगा कि Mann Ki Baat के इस अल्प विराम के कारण जो खालीपन था केदार की घाटी में, उस एकांत गुफा में, शायद उसने कुछ भरने का अवसर जरूर दिया था। बाकी आपकी जिज्ञासा है, सोचता हूँ कभी उसकी भी चर्चा करूंगा। कब करूंगा मैं नहीं कह सकता, लेकिन करूंगा जरूर, क्योंकि आपका मुझ पर हक बनता है। जैसे केदार के विषय में लोगों ने जानने की इच्छा व्यक्त की है, वैसे एक सकारात्मक चीजों को बल देने का आपका प्रयास आपकी बातों में लगातार मैं महसूस करता हूँ। Mann Ki Baat के लिए जो चिट्ठियां आती हैं, जो इनपुट प्राप्त होते हैं, वो रूटीन सरकारी कामकाज से बिल्कुल अलग होते हैं। एक प्रकार से।